दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। आज की इस क्लास में हम बात करेंगे एक प्रीवियस पेपर की जो कि फ़र्स्ट ग्रेड संस्कृत डिपार्टमेंट के द्वारा 2022 में लिया गया था। फ़र्स्ट ग्रेड की जो लोग इंग्लिश से तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये पेपर था, फ़र्स्ट ग्रेड स्कूल लेक्चरर जिसको अपन कह सकते हैं। तो ये पेपर किसके लिए हुआ था? School lecturer exam, school lecturer exam था। और दोस्तों ये एग्ज़ाम था 2022 का। 2022 जैसा कि यहाँ पर डेट आपको दिखाई दे रही है, 16/11/2022 को ये ये पेपर हुआ था। और ये पेपर जो है फ़र्स्ट ग्रेड इंग्लिश का था और संस्कृत डिपार्टमेंट के द्वारा लिया गया था। तो आगामी जो संस्कृत डिपार्टमेंट की भर्ती है, अक्टूबर में पेपर है फ़र्स्ट ग्रेड का। तो इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं इस 2000 पेपर के लिए। मैं इस पूरे पेपर को आपको सॉल्व करवाऊंगा। ये पेपर इंग्लिश का है। तो अब तक फ़र्स्ट ग्रेड के आरपीएससी के द्वारा जितने भी पेपर लिए गए हैं उन सभी पेपर को हम क्रमबद्ध रूप से यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो पूरी डिटेल के साथ मैं सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। और ये लगभग डेढ़ सौ क्वेश्चन है इसके। तो ये डेढ़ सौ क्वेश्चन हर एग्ज़ाम के 2018 में, 15 में, 11 में या उससे पहले भी कोई आरपीएससी के द्वारा फ़र्स्ट ग्रेड इंग्लिश का कोई पेपर हुआ है तो उस पूरे पेपर की डिस्कशन अपन लोग यहाँ स्टेप बाय स्टेप करेंगे। तो आज की इस क्लास में केवल 2022 का पेपर है, तो इसके अलावा सारे पेपर मैं आपको एक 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 कराऊंगा। तो आप जुड़े रहेंगे चैनल के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी पेपर सोल्व किया जाए तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए आज का ये पेपर स्टार्ट करते हैं। ये इस तरह का इंटरफेस होता है पेपर का और ये है हमारा आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है कि choose the appropriate option that gives the interrogative of the following sentence. दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ना, ये ट्रांसफॉर्मेशन टॉपिक से है। हमारा एक टॉपिक है ट्रांसफॉर्मेशन और ट्रांसफॉर्मेशन में हम पढ़ते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन को हिंदी में बोलते हैं रूपांतरण। रूपांतरण इस टाइप के टॉपिक में हमें ये पढ़ना है कि कोई सिंपल सेंटेंस है तो उससे नेगेटिव कैसे बने या नेगेटिव से सिंपल कैसे बनाया जाए, सिंपल सेंटेंस से कोई इंटेरोगेटिव सेंटेंस कैसे बनाया जाए या इंटेरोगेटिव से कोई सिंपल सेंटेंस कैसे बनाया जाए। तो इस टाइप की जो ट्रांसफॉर्मेशन है, रूपांतरण है, उससे संबंधित हमारे फ़र्स्ट ग्रेड में क्वेश्चन आता है। तो आज की इस क्लास में हम उसी टाइप के क्वेश्चन की बात करने वाले हैं। जैसे कि हमारे पास क्वेश्चन ये है कि that was not an example to be followed. तो ये सेंटेंस जो है ना, यहाँ नोट लगा है तो ये नेगेटिव सेंटेंस है। अब ये अपन से क्या डायरेक्शन में कह रहा है कि choose the appropriate option that give the interrogative of the following sentence.
आपको इस सेंटेंस में इसका इंटेरोगेटिव बनाना है। इंटर नेगेटिव सेंटेंस है, इसको अपन को किसमें चेंज करना है, इसको अपन को चेंज करना है इंटेरोगेटिव में। तो इंटेरोगेटिव में यहाँ पर हमें वर्ब क्या दिख रही है, वाज। तो ये निश्चित रूप से ये सेंटेंस वाज से ही शुरू होना चाहिए। तो इसका मतलब ये इस से शुरू हो रहा है, ये तो हमारा आंसर नहीं है। ये वॉज से शुरू हो रहा है, ये हो सकता है, लेकिन अपन चेक करेंगे, ये भी नहीं हो सकता, ये दोनों इससे, यानी कि कंफर्म हो गया कि हमारा आंसर या तो थर्ड है या सेकंड है। अब कैसे पता चलेगा, ये रहा वॉज, वॉज वर्ब पहले आ गई, उसके बाद सब्जेक्ट आना चाहिए था, तो सब्जेक्ट that है, दिस नहीं है। यहाँ देखो दिस दे रखा है, दिस तो हमारे क्वेश्चन में है नहीं, तो हमारे क्वेश्चन में दैट है, तो यहाँ से आपको आइडिया लग गया कि इस क्वेश्चन का आंसर ये होगा। तो बिल्कुल यही इसका आंसर है। यहाँ पर क्वेश्चन था that was not an example to be followed, तो ये होगा was that an example to be followed. तो हमारा आंसर दोस्तों ये है। तो आपको कुछ तरीके, कुछ टेक्निक्स भी होनी चाहिए क्वेश्चन को सॉल्व करने की। तो यहाँ पर आपको पता चल गया होगा कि आपको किन किन चीज़ों को देखना है। अगर वो इंटरोगेटिव कह रहा है तो आपको वही वर्ब उठानी है जो क्वेश्चन में है। तो वॉज है तो इसका मतलब इज़ वाले तो दोनों ऑप्शन गलत हो गए। अब वॉज के बाद आपको देखना है कि सब्जेक्ट कौन सा है। यहाँ पर दैट है हमारे पास, तो यहाँ पर दैट नहीं है इस क्वेश्चन में सेकंड में, इसलिए ये भी हमारा गलत उत्तर था। हमारा आंसर होगा थर्ड। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में आपको बदलना है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट, एक्टिव पैसिव या इस तरह से सिंपल से नेगेटिव बनाना या सिंपल से इंटेरोगेटिव बनाना, ये सारे ट्रांसफॉर्मेशन के तहत ही आते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन में एक तो सिंपल प्रकार का ट्रांसफॉर्मेशन होता है, जैसे कि ये एक एक्टिव पैसिव भी आते हैं और नरेशन भी आते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन टॉपिक के ही सब पार्ट होते हैं। तो अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि Sarita said to me, Sarita said to me I will do it now और नेवर। तो यहाँ पर इस सेंटेंस का अपन को इनडायरेक्ट स्पीच बनाना है। तो इनडायरेक्ट स्पीच हमारे को समझ में आ रहा है क्या कि सरिता जैसे जो लिखा हुआ है सब्जेक्ट उसको वही लिख दो आप। हमने क्या लिखा, सरिता। आप बना के देख लो, सरिता टोल्ड मी है तो यहाँ पर ऊपर क्वेश्चन में टोल्ड मी है तो यहाँ पर भी टोल्ड ही आएगा। Sarita told me, comma inverted comma का क्या हो जाएगा, कोमा इन्वर्टेड कोमा का हो जाएगा दैट। अब देखो आई फर्स्ट पर्सन है और डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में हम एक टेबल को याद करते हैं, वहाँ आई फर्स्ट पर्सन हमेशा सब्जेक्ट में जाता है। अब सब्जेक्ट कौन है, सरिता, तो सरिता को हम क्या लिख रहे हैं, शी। यहाँ पर हमने सरिता को लिख दिया शी। और उसके बाद हमारे पास है विल, यहाँ पर देखो विल, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में विल को किसमें चेंज करते हैं, वुड में, तो she would, और उसके बाद क्या है, do, she would do, modal के साथ फर्स्ट फॉर्म आती है तो डू ही रहेगा। और आगे क्या लिख रखा है, इट, इट को इट ही बदलेंगे, और नाउ को दोस्तों डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में हम बदलते हैं देन में।
Do it then और नेवर को हम नेवर ही रखेंगे, तो हमारा आंसर यहाँ पर क्या बनेगा। देखो इससे मिलता जुलता कौन सा आंसर है, वही आपके क्वेश्चन का आंसर होगा। तो इससे मिलता जुलता आंसर है fourth, Sarita told me that she would do it then और नेवर। तो सिंपल सी बात है, अगर आप फ़र्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं तो आपको एक्टिव पैसिव तो आते होंगे। अगर आपको एक्टिव पैसिव नहीं आते हैं तो आप इसी चैनल में जाकर देखेंगे तो एक्टिव पैसिव के ऊपर एक पूरा वीडियो बनाया हुआ है जिसमें आप एक्टिव पैसिव की पेचीदगियों को, बारीकियों को पूरी अच्छी तरह से समझ सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से इसमें समझा रखा है। तो दोस्तों फिलहाल यहाँ पर हमारा आंसर ये होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है चूज द करेक्ट टेंस। अपन को करेक्ट टेंस बताना है। तो ये कह रहा है कि the clerk the money from the bank by one o'clock. बस यहाँ से हमें हिंट मिला है कि हमारा आंसर क्या होगा। यहाँ पर दोस्तों क्या होता है कि बाय या टिल, जब भी बाय या टिल दिया जाए और उसके बाद फ्यूचर का कोई टाइम दिया जाए, फ्यूचर का कोई भी टाइम, बाय या टिल के बाद जब भी फ्यूचर का टाइम दिया जाए ना तो 100% वहाँ पर टेंस आता है फ्यूचर परफेक्ट टेंस। कौन सा टेंस आता है? Future perfect tense. और आप इंग्लिश के स्टूडेंट हैं तो आपको अच्छा ही अच्छी तरह पता होगा कि फ्यूचर टेंस में क्या होता है। फ्यूचर टेंस में होता है will have या फिर होगा शैल हैव और उसके साथ आती है वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो ढूंढिए कहाँ है ऐसा ऑप्शन। तो यहाँ पर तो हैज़ है, ये तो हो नहीं सकता, इज़ है ये भी नहीं हो सकता, हैड बीन भी नहीं हो सकता। तो आंसर क्या होगा दोस्तों? Will have withdrawn, ये हमारा आंसर है। ठीक है, फिर आते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर पर, fill in the blanks with appropriate determiners. Determiners adjective का एक पार्ट है। यहाँ पर हमने हमें देखना है कि Delhi was without electricity last night. तो अब यहाँ पर दिल्ली जो था उसमें बिजली नहीं थी पिछले रात को। अब मेनी, मेनी तो काउंटेबल के लिए होता है, ठीक है, और ईच ऑफ, ईच ऑफ का यूज़ नहीं हो सकता, प्रत्येक दिल्ली नहीं हो सकती, और वन ऑफ दिल्ली कोई बहुतों में से किसी एक की बात नहीं हो रही। तो यहाँ पर होगा मोस्ट ऑफ दिल्ली, यानी कि दिल्ली के काफ़ी सारे एरिया में most of Delhi was without electricity last night. तो यहाँ पर दोस्तों आंसर होगा हमारा मोस्ट ऑफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर क्वेश्चन हो गए हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात करते हैं। Do as directed, जैसे कहा गया है वैसे करना। यहाँ पर दोस्तों एक्टिव से पैसिव की बात हो रही है और हमारा क्वेश्चन है who were you taught grammar by, who were taught you. अब क्या होता है कि आप जब एक्टिव से पैसिव याद रखते हो तो आपको पता है कि होम को जो है वो किस में बदला जाता है, हु में, और हु को किसमें बदला जाता है, बाय होम में। हु को बाय होम में बदला जाता है। एक तो ये ट्रेडिशनल तरीका था, लेकिन एक मॉडर्न तरीका भी है कि हु को हु में बदलो और लास्ट में बाय लगा दो।
ये भी एक तरीका है। तो यहाँ पर ये इसी तरह का तरीका लगाया गया है और ये वाला सेंटेंस जो है ना वो एक्टिव है, अपन को इसको पैसिव में बदलना है। और पैसिव में कैसे बदलेंगे, क्या आंसर होगा इसमें, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो हु को तो हु से स्टार्ट हो रहा है, इसका मतलब ये सेंटेंस किस से स्टार्ट हुआ था, इसका मतलब ये सेंटेंस हुम को ही तो हु में बदलते हैं ना हम। यहाँ पर ये सेंटेंस कहाँ गया, who were you taught English grammar by, तो यहाँ पर दोस्तों आंसर होगा who taught you grammar. Who taught you grammar कैसे होगा, क्यों होगा who taught you grammar, क्योंकि ये यहाँ पर वर्ब की सेकंड फॉर्म दे रखी है और वर्ब की सेकंड फॉर्म जो होती है वो किस में चेंज होती है, वॉज वर में। तो यहाँ पर ये वर में चेंज हो गई। और पैसिव वॉइस बनाते समय वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, तो यहाँ पर वर्ब की सेकंड फॉर्म को हमने was were plus third form में बदलना है, तो ये हो गया वर और ये होगी थर्ड फॉर्म। और यू जो है ये यहाँ पर सब्जेक्ट के रूप में इधर आ गया यू, और ग्रामर का ग्रामर और फिर लास्ट में बाय। तो यहाँ पर ये सेंटेंस होगा who were taught you grammar, तो आंसर होगा who taught you grammar. अब देखो मैं आपको फिर बना के बता देता हूँ, जैसे ये हमारा क्वेश्चन है who taught you grammar, मान लो ये सेंटेंस है who taught you grammar, ये सेंटेंस है। अपन को पैसिव बनाना है तो हु का तो हमने क्या लिख दिया, हु लिख दिया, और टॉट वर्ब की सेकंड फॉर्म में वाज वर में चेंज होता है तो हमने वर लिखा क्योंकि हमारा सब्जेक्ट ये है who were you, और यहाँ पर टॉट की थर्ड फॉर्म भी टॉट होती है, टॉट, और फिर आगे क्या है ग्रामर, टॉट ग्रामर। और उसके बाद मैंने यहाँ पर कहा ना कि मॉडर्न तरीका ये है कि हु से ही सेंटेंस स्टार्ट होगा, बाय लास्ट में होगा, तो यहाँ पर ग्रामर के बाय बाय लिखा। तो ये हमारा एक्टिव सेंटेंस है, ये हमारा पैसिव सेंटेंस है। और इसमें हमें क्वेश्चन के रूप में उल्टा दिया था, यहाँ पर जो है ना ये सॉरी पैसिव है, ये ये पैसिव है, अपन को यहाँ पर एक्टिव बताना है इसका, तो ये इसका एक्टिव है, ठीक है। और इस हिसाब से ये बना है, देख लेना। उसके बाद हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन है। सिक्स्थ क्वेश्चन है choose the option which which best express the meaning of the idiom. ये है पुट his foot down, ये एक ईडियम है। पुट his foot down किसका होता है, not to yield. Yield का अर्थ दोस्तों क्या होता है, यील्ड का अर्थ होता है अधीन होना। ये इसका सही आंसर होगा not to yield, यानी कि अधीन नहीं होना। पुट his foot down, इसका अर्थ है not to yield, किसी बात के लिए अधीन नहीं होना। उसके बाद है सेवन्थ नंबर हमारा क्वेश्चन की fill in the blanks with appropriate modal auxiliary. Modal का करेक्ट मॉडल का यूज करना है दोस्तों यहाँ सेवन्थ में। तो क्या क्वेश्चन है, she have told me she was going to stay out all night.
ओट जो होता है ना, ओट ये मॉरल मॉरल ड्यूटी को बताता है, तो यहाँ मॉरल ड्यूटी की बात हो ही नहीं रही। शेल जो होता है वो ऑफर को बताता है, ये ऑफर भी नहीं हो रहा है यहाँ पर। और यहाँ पर विल जो होता है वो किसी प्रपोजल को बताता है, और यहाँ पर प्रपोजल भी नहीं है, तो इसलिए हमारा आंसर ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो हमारा आंसर क्या होगा, माइट होगा, जो कि पॉसिबिलिटी को बताता है। तो she might have told me she was going to stay out all night. तो यहाँ पर बात पॉसिबिलिटी की हो रही है और पॉसिबिलिटी के लिए आता है माइट। उसके बाद देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर है एट। क्वेश्चन नंबर एट क्या है, after the advice of his father he was reconciled. Reconciled के साथ दोस्तों आता है with preposition, reconciled with his wife. तो यहाँ पर फिक्स प्रीपोजिशन है ये कि इसके साथ अपन को फिक्स प्रीपोजिशन लगाना है, तो यहाँ पर होगा विथ। जैसे रिकवर होता है, रिकवर के साथ फिक्स प्रीपोजिशन क्या होता है, इसके साथ फिक्स प्रीपोजिशन होता है रिकवर फ्रॉम। जैसे की होता है, की के साथ दो प्रीपोजिशन होते हैं, की टू भी होता है और की ऑफ भी होता है। की टू कब होता है, जैसे अपन बोलते हैं कि hard work is key to success. Key of क्या होता है, जैसे अपन बोलते हैं this is a key of door. तो की टू तब आएगा जब कोई ऐसी नाउन हो जिसका कोई रंग रूप आकार ना हो। जैसे की के बाद सक्सेस है तो सक्सेस का कोई रंग रूप आकार नहीं है, तब तो हम लिखते हैं की टू। और ऑफ कब लिखते हैं, जब चाबी होना किसी, जैसे डोर की चाबी है तो अपन बोलते हैं this is key of door. तो जैसे की के साथ फिक्स है कि टू और ऑफ है, रिकवर के साथ फिक्स है ऑफ है, ऐसे रिकनसाइल्ड के साथ फिक्स प्रीपोजिशन जो होता है वो विथ होता है। रिकनसाइल्ड विथ का यूज़ यहाँ पर किया जाता है। रिकनसाइल्ड का मतलब एक तरीके से तालमेल करना होता है। तो ये सारे जो क्वेश्चन हैं आप इनको साथ-साथ याद भी करते रहें, इनको एक बार फिर आप, आप वापस पढ़ेंगे तो ये चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी कि यहाँ पर किसका आंसर क्या है। एक बार इस पूरे पेपर को जो है आपको फिर गो थ्रू होना है, जिससे आपको ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी। आज की इस क्लास में हम पूरे जो है डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चन यहाँ पर करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन क्या है, अब मैं चाहूँगा कि आप मुझे इसका मीन, इस क्वेश्चन का आंसर दें। देखो, पढ़ के देखो क्या होगा। यहाँ पर अगला क्वेश्चन पढ़ के देखना है आपको दोस्तों, नौवां। एक सेकंड यहाँ पर वापस रुकते हैं अपन। रिकनसाइल्ड विथ, विथ भी आता है, टू भी आता है, लेकिन person after the advice of his father he was reconciled टू भी होता है दोस्तों, यहाँ टू और विथ होता है। और आरपीएससी मैंने भी इस प्रश्न का उत्तर जो है नहीं दिया था, लेकिन यहाँ पर विथ और टू दोनों ही सही है, हमने विथ आंसर माना है, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर टू भी है। और ये 2022 में पेपर हुआ था और इसका आरपीएससी ने आंसर की में आंसर नहीं दिया था, क्योंकि और शायद ये प्रश्न डिलीट कर दिया होगा क्योंकि रिकनसाइल्ड के साथ टू भी आ सकता है और विथ भी आ सकता है, दोनों ही आ सकते हैं। तो अगर आप आरपीएससी की साइट पर जाकर इस पेपर को ढूंढेंगे और इसके आंसर की को देखेंगे तो वहाँ पर आपको पता चलेगा कि इसके आंसर को आरपीएससी ने नहीं बताया है, क्योंकि टू और विथ दोनों सही होता है, इसलिए ये क्वेश्चन शायद डिलीट हुआ होगा तब। अब क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का है choose the appropriate affirmative of the following sentence. Affirmative sentence ढूंढना है। जैसे क्वेश्चन ये है, I never in my life made a plan and fail to carry it out. यहाँ पर नौवें क्वेश्चन में आपको आंसर क्या देना है, यहाँ पर आपको choose the appropriate affirmative sentence ढूंढना है। I never, never है तो इसका मतलब ये सेंटेंस नेगेटिव है। अब नेगेटिव सेंटेंस का आपको एफर्मेटिव ढूंढना है और ये क्वेश्चन भी कहाँ से, कौन से टॉपिक से है, ये टॉपिक है ट्रांसफॉर्मेशन। ट्रांसफॉर्मेशन में क्या होता है कि चाहे आप एफर्मेटिव से नेगेटिव बनाओ चाहे नेगेटिव से एफर्मेटिव बनाओ, लेकिन सेंटेंस का अर्थ ना बदले, इस चीज़ पर ध्यान रखना है। अर्थ बदल गया तो इसका मतलब ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है। तो यहाँ पर ये जो नेगेटिव सेंटेंस है ना, नेवर से हमें पता चला, ये कह रहा है कि इस, इस नेगेटिव सेंटेंस को, ये नेगेटिव है, मैं यहाँ बता रहा हूँ कि इसको एफर्मेटिव में बदलना है। एफर्मेटिव में तो बदल लो, लेकिन आपको इस सेंटेंस का मीनिंग लॉस्ट नहीं करना है, मीनिंग वही होना चाहिए जो इसका है। तो ये क्या बोल रहा है, I never in my life made a plan and failed to carry it out. इस सेंटेंस को अपन एफर्मेटिव में बने बदलेंगे तो ये बनेगा answer, whenever I made a plan in my life I carried it out. क्या ऊपर क्या कह रहा था, I never in my life made a plan and failed to carry it out. मैंने ज़िंदगी में ऐसा कोई प्लान नहीं बनाया जिसमें मैं असफल हुआ हूँ। तो ये है इसका आंसर और ये क्वेश्चन था। तो अब सेम मीनिंग देता हुआ ऑप्शन ये है, whenever I made a plan in my life, जब भी मैंने ज़िंदगी में कोई प्लान बनाया है आई कैरीड it out, और मैंने उसको पूरा किया है। तो ऊपर वाला सेंटेंस क्या कह रहा था कि मैंने ज़िंदगी में ऐसा कोई प्लान नहीं बनाया जब जिसको मैं कैरी नहीं कर पाया, यानी कि इस मैंने जब जब कोई प्लान बनाया है मैं उसको कैरी कर पाया हूँ। तो यहाँ पर हमारा आंसर ये होगा। वेन एवर, अगर हम पहले ऑप्शन पे जाएं, whenever I made a plan in my life I had carried it out, whenever had I had made a plan in my life, तो I had यहाँ पर ऊपर क्या पूछ रहा था, मेड वर्ब की सेकंड फॉर्म, यहाँ हैड प्लस थर्ड फॉर्म ला रहा है, इसलिए गलत हुआ था। और whenever I planned in my life it was successful, तो यहाँ पर कैरी आउट को खा खा गया और दूसरी चीज़ ले आया, तो इसलिए ये चीज़ें गलत हैं। तो यहाँ पर आपको इसको सही मानना है। दसवां क्वेश्चन है fill in the blanks with appropriate modal auxiliary. Modal auxiliary का करेक्ट यूज़ करना है। तो यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन क्या है कि you have woken me up, I don't have to go to work today. तो यहाँ पर ये कह रहा है कि तुम्हें मुझे जगाने की ज़रूरत नहीं है, I don't have to go work today, आज मैं आज जो है मैं वो काम पर नहीं जाऊँगा, तुम्हें मुझे उठाने की ज़रूरत नहीं है। तो ज़रूरत नहीं है, नेसेसिटी की बात किसकी होती है, नीड की। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, you need not have woken me up, I don't have to go go to work today. तो यहाँ पर दोस्तों आंसर क्या होगा, यहाँ पर आंसर होगा तीसरा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि do as directed. अब क्या करना है कि आपको into complex, change into a complex sentence. जैसे ये भी ट्रांसफॉर्मेशन का ही है, ट्रांसफॉर्मेशन से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन में ये कहता है कि सिंपल सेंटेंस को कंपाउंड में बदलो या कंपाउंड को सिंपल में बदलो। कभी-कभी सिंपल को कॉम्प्लेक्स में बदलने के लिए भी कहा जाता है और कॉम्प्लेक्स को सिंपल में बदलने के लिए भी कहा जाता है। फिलहाल ये हमें कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में बदलने के लिए कह रहा है, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा ये अपन को देखना है। यहाँ पर क्वेश्चन है the news of his murder was not correct, उसके मर्डर की जो खबर थी वो सही नहीं थी। The news of his murder was not correct. अब अपन को इसको चेंज करना है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में। तो अगर हम पहला सेंटेंस देखें, the news was not correct of his murder, तो यहाँ पर जो है किसी भी कंजक्शन का प्रयोग नहीं हुआ है, इसलिए ये सेंटेंस कॉम्प्लेक्स नहीं हो सकता। दूसरा क्वेश्चन है the news was not correct because he was murdered, कि ये कह रहा है कि ये तो गलत उत्तर दे रहा है, इसका मतलब इसका और इसका मीनिंग चेंज हो गया। अब यहाँ तो कह रहा है कि the news of his mother was not correct, उसके मर्डर की न्यूज़ जो थी ना वो करेक्ट नहीं थी। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है, the news was not correct, news सही नहीं थी because he was murder, क्योंकि उसकी हत्या हो गई थी। ऐसा तो ऊपर क्वेश्चन में कह नहीं रहा। ट्रांसफॉर्मेशन में पहला नियम ही यही है कि अर्थ नहीं बदलना चाहिए, तो यहाँ पर अर्थ बदल रहा है, इसलिए ये आंसर नहीं होगा। तीसरा ऑप्शन देखते हैं, the news that he was murdered was not correct. अब यहाँ पर देखो स्टूडेंट्स, that का यूज़ हो रहा है और दैट जो होता है ये सब ऑर्डिनेट कंजक्शन होता है। अगर आपने कंजक्शन भी नहीं पढ़ा है तो आप इसी चैनल में कंजक्शन के वीडियो को देखेंगे, ढूंढेंगे तो मिल जाएगा, वहाँ पर आप कंजक्शन देख सकते हैं। तो सब ऑर्डिनेट कंजक्शन जो होता है वो अगर सेंटेंस में किसी दूसरे सेंटेंस को जोड़ता है तो आप समझ जाओ कि वो सेंटेंस कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होगा। तो यहाँ पर दैट जो है ना सबऑर्डिनेट कंजक्शन है, सिर्फ एक कंजक्शन से ही आपको पता चल सकता है कि ये सेंटेंस कैसा है। तो यहाँ पर ये सेंटेंस जो है ना दैट से जुड़ रहा है, तो इट मीन्स यही हमारा आंसर है, क्योंकि यही सेंटेंस जो है वो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस हो सकता है। और तो कहीं दैट आ भी नहीं रहा है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ that he subordinate conjunction है, बहुत सारी सबऑर्डिनेट कंजक्शन है जिसमें दैट हो सकता है, लेस्ट हो सकता है, सो that हो सकता है, इन ऑर्डर that हो सकता है, ऑल दो हो सकता है, दो हो सकता है, no sooner than, hardly, scarcely, when, until, unless, provided, provided, बहुत सारी सबऑर्डिनेट कंजक्शन है जिससे जो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस को बनाती हैं। तो यहाँ पर दैट हमें दिख गया, सिर्फ दैट के दिखने से हमें पता चल गया कि ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, इससे आपको पता चलेगा। और ये चीज़ आप सीखोगे कैसे, जब आपको कंजक्शन के बारे में पता हो। तो कंजक्शन का वीडियो आप ज़रूर देखें। अगला क्वेश्चन है change the following sentence from direct to indirect. अब वापस डायरेक्ट से इनडायरेक्ट देख लो, ट्रांसफॉर्मेशन के बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, तो अपन ट्रांसफॉर्मेशन पर कोई वीडियो भी बना लेंगे बाद में। I said to the boys that they should do their duty. अब ये यहाँ पर जो है ना इनडायरेक्ट स्पीच बनाया है इसने, और अपन से डायरेक्ट पूछ रहा है कि डायरेक्ट सेंटेंस इसका क्या होगा। तो यहाँ पर होगा स्टूडेंट्स इसका answer I said to the boys you should do your duty. अब ये जो है ना करेक्ट आंसर है। अब देख लो कैसे है, आई का तो हो गया आई, ठीक है, सेड टू का क्या हो गया टोल्ड, और द बॉयज़ का क्या हो गया द बॉयज़, और कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटके क्या लग गया दैट, और you second person है ऑब्जेक्ट में चेंज हो गया तो बॉयज़ प्लूरल है तो ये बन गया दे, और शुड को हम चेंज करते नहीं है, शुड का शुड, और शुड के साथ फर्स्ट फॉर्म आती है तो first form, your second person है ऑब्जेक्ट में चेंज होगा, ऑब्जेक्ट में बॉयज़ है तो यहाँ पर हो गया there, duty को ड्यूटी, तो आंसर क्या हो गया पहला आंसर हो गया। ठीक है, अब चलते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन पर। यहाँ पर आपको इस सेंटेंस को नेगेटिव में बदलना है। फिर ट्रांसफॉर्मेशन का क्वेश्चन है दोस्तों, ये ये भी ट्रांसफॉर्मेशन का क्वेश्चन है कि इस सेंटेंस को आप नेगेटिव में बदलो। क्या कह रहा है कि ही इज समटाइम्स फुलिश, ये एफर्मेटिव सेंटेंस है और अपन को दोस्तों इसमें बदलना है नेगेटिव में। तो यहाँ पर होगा he is not always wise. अब ऐसे सेंटेंस में क्या है, मान लो ये सेंटेंस है he is a rich man, he is a rich man, ये एफर्मेटिव सेंटेंस है। कोई मुझे कहे कि भाई इसको नेगेटिव में बनाओ, ट्रांसफॉर्मेशन करो, तो मैं क्या करूँगा, ही का ही, इज़ का इज़ और रिच का ऑपोजिट लिखूंगा। रिच का ऑपोजिट क्या होगा, पुअर। ही इज़, और इस ऑपोजिट को लिखने से पहले यहाँ पर मैं लिखूंगा नोट और बाकी सेम। तो ये होगा, पहला सेंटेंस था he is a rich man, ये एफर्मेटिव सेंटेंस था, नेगेटिव बन गया he is a, he is not a poor man, he is not a poor man. तो आपको मेन वर्ड का अपोजिट लिखना है, उससे पहले नोट लिखना है, तो ये नेगेटिव बनेगा और अर्थ भी चेंज नहीं हुआ। He is a rich man, वह एक अमीर आदमी है, he is not a poor man, वह गरीब आदमी नहीं है, तो अर्थ भी नहीं बदला। और ट्रांसफॉर्मेशन में अर्थ नहीं बदलना चाहिए, ये मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। तो ये कह रहा है he is sometime foolish, वो जो है कभी कभी मूर्खतापूर्ण बातें करता है या मूर्खों की तरह होता है। तो इसका मतलब he is not always wise, वह हमेशा वाइज नहीं होता है, हमेशा वाइज नहीं है, बुद्धिमान नहीं है, तो इसका मतलब वो कभी कभी फूलिश है। तो ये दोनों सेम मीनिंग दे रहे हैं, तो हमारा आंसर होगा सेकंड। तो दोस्तों अब मैं थोड़ी सी सारी बातें डिस्कशन ना करके सीधा सीधा आंसर पे भी पहुंचूंगा, ताकि वैसे डेढ़ सौ क्वेश्चन अभी तो तेरह ही हुए हैं, तो काफ़ी समय लग जाएगा इसे। तो मेन मेन बात मैं आपको यहाँ पर बताता चलूँगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में फिर कह रहा है चेंज करो पैसिव में, ये एक्टिव पैसिव नरेशन, ये भी ट्रांसफॉर्मेशन का पार्ट है, फिर ये ट्रांसफॉर्मेशन का पार्ट है। तो shall I ever forget those happy days, ये सेंटेंस जो है एक्टिव है, अपन इसको बनाना चाहते हैं पैसिव में, तो इसका पैसिव क्या होगा? इसका पैसिव होगा दोस्तों तीसरा आंसर, क्या? Will those happy days be ever forgotten. तो यहाँ पर हमने इसको इसमें बदलना है, ठीक है। कैसे पता चला कि यहाँ पर will shell से स्टार्ट हो रहा है लास्ट में क्वेश्चन में, तो इंटरोगेटिव सेंटेंस, तो ऐसे सेंटेंस का पैसिव बनाने के लिए विल और शेल ही पहले आएगा। अब शेल क्यों नहीं आएगा? पहले तो सब्जेक्ट I था इसलिए शेल था, अब हमारा those happy days, ये वाला those happy days ये सब्जेक्ट बन गया है, तो इसलिए इसके लिए आया will, will those happy days आ गया। और फिर यहाँ पर be, modal be plus third form होता है, will modal था, ये बी आ गया, फिर एवर आ गया एडवर्ब, और ये इसकी थर्ड फॉर्म बना दी, तो यहाँ पर आंसर हो गया ये। पंद्रहवां क्वेश्चन है, पंद्रहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? Choose the appropriate passive voice of the following sentence. फिर पैसिव वॉइस पूछ रहा है, you must endure what you can can not cure. Endure का अर्थ होता है दोस्तों सहन करना। अब ये जो है एक्टिव है, अपन इसका बनाना चाहते हैं पैसिव, तो फिर यहाँ पर पैसिव क्या बनेगा? You must endure what you can not cure. तो what can not be cured, यहाँ से हमने स्टार्ट किया है, ये ऑब्जेक्ट है what can not be. अब यहाँ पर can model होता है, तो मॉडल एक्टिव सेंटेंस में मॉडल प्लस फर्स्ट फॉर्म होता है। मान लो एक्टिव सेंटेंस में मॉडल प्लस फर्स्ट फॉर्म होता है, तो पैसिव में हम इसको किस में बदलते हैं? मॉडल बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में। तो यहाँ से हमने उठाया तो वट का what model आ गया, तो बी प्लस थर्ड फॉर्म हो गया, और फिर आगे हमने लिख दिया मस्ट बी, फिर मॉडल है मस्ट, और फिर इसकी भी थर्ड फॉर्म बनानी है, मस्ट बी एंड्योर कर दिया, ठीक है। You unimportant है, इसको लिखना जरूरी नहीं है, बस ये फंडा चला है यहाँ पर कि modal plus first form modal be plus third form में चेंज होता है।
उसके बाद आइए 16 नंबर क्वेश्चन। 16 नंबर क्वेश्चन है fill in the blanks with the correct preposition. ये क्वेश्चन आ गया प्रीपोजिशन का। He left the film, film because he did not agree. यहाँ पर होगा एग्री। एग्री के बाद है देयर सेल्स पॉलिसी, उनकी सेल्स पॉलिसी से एग्री नहीं था। तो दोस्तों यहाँ पर एग्री के साथ दो प्रीपोजिशन होते हैं, एग्री विथ भी होता है और एग्री टू भी होता है। तो यहाँ पर जो होगा he left the film because he did not agree with, agree to तो है ही नहीं है ऑप्शन में, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, agree with. He did not agree with their sales policy, तो यहाँ पर होगा विथ। और वैसे अगर मैं मेरे हिसाब से बताऊं या आप कोई बुक्स ऑथेंटिक पढ़ेंगे ना तो विथ भी गलत आंसर है। वैसे तो इनमें यहाँ कोई आंसर नहीं है। विथ कब आता है, एग्री विथ आता है जब यहाँ पर कोई फिल इन the blanks में पर्सन हो, और यहाँ पर कोई थिंग होती है ना जब टू आता है। जैसे अगर मैं आपसे सहमत हूँ तो मैं आपको ऐसे बोलूँगा I am agree, I am agree with you, मैं आपसे सहमत हूँ। अब यहाँ पर यू था, you person है इसलिए विथ आया। और अगर मैं ऐसे बोलूँ I am agree to your proposal, your proposal, तो फिर एग्री टू आता है। तो इसी तरह ये सेल्स, there sales policy आ रही है, तो आना तो आंसर चाहिए था टू, बट टू इसने ऑप्शन में ही नहीं लिखा है, तो हमारा आंसर यहाँ पर हम विद मानते हैं। आरपीएससी ने भी इसको विथ माना है, बट यहाँ पर अगर हम ऑथेंटिक बुक पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस हिसाब से अगर हम चलें तो एग्री विथ तो पर्सन के लिए आता है, एग्री टू थिंग के लिए आता है। उसके बाद चलिए 17 नंबर क्वेश्चन है कि insert an appropriate modal in the sentence given below, speak carefully lest. Lest के बाद दोस्तों आंख बंद करके शुड लिख दिया करो आप, और लिस्ट एक नेगेटिव वर्ड है, इसके बाद नोट कभी नहीं आता और इसके बाद हमेशा शुड आता है। ये तो परमानेंट इलाज है इस लिस्ट का। लिस्ट का हिंदी अर्थ क्या होता है? लिस्ट का हिंदी अर्थ होता है कहीं ऐसा ना हो कि, और इसके बाद हमेशा शुड का यूज़ किया जाता है। ठीक है, अठारहवें नंबर पे क्वेश्चन पे आते हैं, fill in the blank with correct article. अब आर्टिकल का यूज़ करना है तो यहाँ पर क्या होगा, with a little patience, little a little the little तीन होता है, तो with a little patience you will be able to cross the obstacle. Obstacle होती है बाधा, तो यहाँ पर ए लिटिल का यूज़ किया जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 क्या है? क्वेश्चन नंबर 19 है fill in the blanks with the correct verb form. Correct verb form लगानी है 19वें क्वेश्चन में अपन को। ठीक है, क्या लगाएं यहाँ पर करेक्ट Fill in I have I save five thousand a month, I started in January, so by the end of the year I will या शैल कुछ भी हो सकता है यहाँ पर, तो I will have saved sixty thousand. तो दोस्तों यहाँ पर आंसर क्या बन रहा है, चार, चार नंबर बन रहा है। I save five thousand a month, I save five thousand a month, I started in January, so by the end of the year I shall have भी बोल, बोल सकते हैं, आई शैल हैव या will have saved sixty thousand rupees, क्योंकि ये बाय आ रहा है। बाय क्या बताता है, अभी थोड़ी देर पीछे भी क्वेश्चन आया था कि बाय या टिल जब भी आता है और प्लस फ्यूचर का कोई समय हो तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस आता है, और फ्यूचर परफेक्ट टेंस में आता है will have shall have plus verb की थर्ड फॉर्म। फिर आपको एक्टिव से पैसिव बताना है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि people hoped that the government would take some action. ये वाला सेंटेंस सबसे आसान वाला होता है पैसिव का। इसका स्ट्रक्चर देखो क्या होता है दोस्तों। अगर किसी सेंटेंस के स्टार्टिंग में सब्जेक्ट है और फिर वर्ब है और फिर ऐसे सेंटेंस में दैट होता है और फिर ऐसे सेंटेंस में फिर कोई सब्जेक्ट वर्ब या ऑब्जेक्ट होता है, तो ऐसे सेंटेंस के एक्टिव स्ट्रक्चर में जो भी सब्जेक्ट होगा उसको किसमें बदलना होता है, इट में। और वर्ब जो है वो टेंस के अकॉर्डिंग होगी, फर्स्ट फॉर्म है तो is am are plus third form, second form है तो was were plus third form, और दैट के बाद पूरा का पूरा सेंटेंस सेम होता है। तो यहाँ पर देखो पीपल को हटाकर हम क्या लिखेंगे, पीपल को हटाकर हमें लिखना है it. People को हटाकर हमने लिखा इट, और वर्ब की सेकंड फॉर्म में was were plus third form में चेंज हो गया, ठीक है। और इस पीपल को लिखना जरूरी नहीं है, इसने लिखा है तो कोई बात नहीं, बाय the people, अब ये इतनी बात लिखना जरूरी भी नहीं था, और ये दैट के बाद पूरा का पूरा सेंटेंस सेम चलता है। तो यही हमारा आंसर हो गया यहाँ पर बीस, ठीक है। ऑलरेडी रिकॉर्डेड कंटिन्यू आर, एक सेकेंड, यहाँ पर रिकॉर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों इक्कीसवां क्वेश्चन है। इक्कीसवें क्वेश्चन की करते हैं अपन अब बात। Do as directed, यहाँ पर फिर आपको सिंपल से कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में चेंज करना है।
कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में बदलना है। Gray the author of the elegy lived in the eighteenth century. Gray जो एलिजी के लेखक हैं वो एटीन्थ सेंचुरी में थे। तो यहाँ पर आपको कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में बदलना है। तो यहाँ पर कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में आ, मैंने आपको बताया था कि एक सब ऑर्डिनेट कंजक्शन आनी चाहिए। सब ऑर्डिनेट कंजक्शन आएगी ना, सब ऑर्डिनेटिंग कंजक्शन, तो समझ जाओ कि वो सेंटेंस कॉम्प्लेक्स है। तो अपन यहाँ पर देख रहे हैं ये सब ऑर्डिनेट कंजक्शन है, who, whom, whose, which, that, जितने भी रिलेटिव प्रोनाउन है ये सब ऑर्डिनेट कंजक्शन है, ये भी है, लेकिन इस सेंटेंस में हाँ यहाँ पर भी है, और इस सेंटेंस में यहाँ पर दैट, ये भी सबऑर्डिनेट कंजक्शन। इसका मतलब ये क्वेश्चन डिफिकल्ट है। यहाँ पर सभी चारों सेंटेंसेस में सबऑर्डिनेट कंजक्शन दी है, तो इसका मतलब इन चारों में से आंसर ढूंढना अब हमारे लिए थोड़ी सी महाभारत है। Gray the author of the elegy lived, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है जो कि पास्ट टेंस को बता रही है, पास्ट टेंस है ये। तो यहाँ पर बता रहा है कि Gray who is the author of elegy lived in the eighteenth century. तो यहाँ पर ये आंसर तो हो नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर लिव्स आ रहा है, तो ये आंसर नहीं है। अब पहले वाले को एक बार छोड़ देते हैं, ये भी आंसर नहीं है क्योंकि यहाँ पर इज आ रहा है, और यहाँ पर सेंटेंस में the elegy that, the elegy that, the elegy that Gray wrote wrote lived in the eighteenth century, यहाँ पर एलिजी को ये पहले ले आया है तो इसलिए आंसर ये भी नहीं है। तो हमारा आंसर दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, हमारा आंसर होगा ये, हमारा आंसर है फर्स्ट। तो आपको पता चल गया ये क्यों नहीं होगा, लिव्स है ये इसलिए नहीं होगा, यहाँ पर इज है इसलिए नहीं होगा, और ये एलिजी को पहले ला रहा है तो ये भी नहीं होगा। तो हमारा आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट होगा। और सबऑर्डिनेट कंजक्शन से आपको पता चलता है कि आपका आंसर क्या होता है। ओके, तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा फर्स्ट। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन है fill in the blanks with the correct verb. 22 number question, we were, question है we were told that the manager could not see us at that moment as he, और यहाँ पर है एज ही, तो वॉज डिक्टेटिंग या वर डिक्टेटिंग या हैड बीन डिक्टेटिंग या हैड डिक्टेटेड। यहाँ पर हमें वी के बाद दे रखा were, we were told that, that the manager could not see, modal plus see आ गया था, ठीक है, at that moment as he He was dictating some letters to his secretary secretary. तो दोस्तों यहाँ पर आंसर टेंस से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आंसर बन रहा है हमारा फर्स्ट वॉज डिक्टेटिंग, क्योंकि ही जो है ये सिंगुलर सब्जेक्ट है तो इसके लिए वर तो आ ही नहीं सकता, यहाँ पर वॉज ही आएगा यहाँ पर। और हैड डिक्टेटेड या हैड बीन डिक्टेटेड इसलिए नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर सिंपल पास्ट के बाद पास्ट कंटिन्यूस टेंस की बात होनी चाहिए थी, और पास्ट कंटिन्यूस टेंस या तो फर्स्ट में या सेकंड में, दो ऑप्शन में हो रही है ये, इसलिए ये भी गलत है, ये भी गलत है, और ही के साथ वॉज आता है वर नहीं आता है, तो हमारा आंसर फर्स्ट बनता है। तो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 23, fill in the blanks with auxiliary verb. Auxiliary verb से आपको सही आंसर ढूंढना है। तो is am are was were has have had will shall, ये सब ऑक्सिलरी वर्ब ही होती हैं। तो इफ, इफ के साथ यहाँ पर क्या आना चाहिए कि यहाँ पर I would, यहाँ पर ऐसे लिखा ना, इसका अर्थ है वुड। तो देखो एक कंडीशनल सेंटेंस होता है उसके दो पार्ट होते हैं, एक होता है इफ क्लोज और एक होता है मेन क्लोज। अगर इफ क्लोज और मेन क्लोज सेंटेंस के दो पार्ट हैं, इधर अगर वर्ब की सेकंड फॉर्म आ जाए तो आप समझ जाओ कि इधर क्या आना चाहिए, would plus first form. Would plus first form है, कुड प्लस फर्स्ट फॉर्म भी हो सकता है, माइट प्लस फर्स्ट फॉर्म भी हो सकता है। तो यहाँ पर वुड प्लस फर्स्ट फॉर्म दे रखा है, I would think, would think, would plus first form है तो निश्चित रूप से पहले वाले पार्ट में सेकंड फॉर्म होनी चाहिए। तो सेकंड फॉर्म क्या होती है, वाज और वर दोनों ही होती है, विल भी तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, वाज वर दोनों होती है, तो वर आएगा आंसर। क्यों? क्योंकि इफ से हमें कंडीशन का पता चलता है, और कंडीशन होती है जब वाज नहीं, यहाँ पर होता है were, if I were you. तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा if I were you I would think twice about that. अगर तुम्हारे स्थान पर मैं होता तो इसके बारे में मैं दो बार सोचता। तो यहाँ पर हमारा आंसर है दोस्तों वर। उसके बाद है 24 number question, do you see what I see Mary said the young man. इसको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में आपको बदलना है। अब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट के बहुत सारे क्वेश्चन हो चुके हैं, तो मैं आपको सीधा आंसर बता रहा हूँ, बार-बार बताने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों आंसर होगा second, the young man asked Mary if she saw what he saw. तो यहाँ पर आंसर होगा सेकेंड। अब जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट एक्टिव पैसिव या ट्रांसफॉर्मेशन के क्वेश्चन है पीछे हमने बहुत किए हैं, तो मैं दोस्तों आपको सीधा आंसर पे ले चलूँगा, सीधा आंसर बताऊँगा। फिर भी आपको किसी क्वेश्चन के आंसर में कोई डाउट है तो आप कमेंट करके उसको दोबारा पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डाल रखा है यहाँ पर, टेलीग्राम चैनल से जुड़कर भी आप जो है अपनी क्वेरीज भेज सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 जो है वो भी डायरेक्ट से इनडायरेक्ट है, तो इसका भी मैं आपको सीधा आंसर बता देता हूँ। यहाँ पर आंसर होगा सेकंड इसका, he inquired of us whether we were going away that day. तो ये एक्टिव, ये इसका डायरेक्ट सेंटेंस था, इसका इनडायरेक्ट बनेगा सेकंड। तो 25वें का आंसर होगा सेकंड।
छब्बीसवां क्वेश्चन है convert to simple sentence to complex. बार बार यही वही ट्रांसफॉर्मेशन वाले क्वेश्चन है। तो on being punished he wept, तो यहाँ पर कॉम्प्लेक्स सेंटेंस अपन को बनाना है, तो यहाँ पर आंसर होगा दोस्तों first, when he was punished he wept. ये व्हेन जो है ना, ये भी सबऑर्डिनेट कंजक्शन है, जहाँ ये आता है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनता है। तो ये व्हेन यहाँ पर भी आ रहा है, यहाँ पर भी आ रहा है, यहाँ पर भी आ रहा है। मैंने आपको बताया था कैसे पहचान करनी है। तो on being punished he wept, तो यहाँ पर पनिश्ड वर्ब की सेकंड फॉर्म है, इसलिए यहाँ पर आपको वॉज वर से, वॉज वर और वर्ब की third form, was plus third form, ये इसने पैसिव किया इधर, तो ये भी पास्ट टेंस से रिलेटेड बात है, इसलिए यही आंसर होगा यहाँ पर। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, fill in the blanks with the correct determiner. Determiner, correct determiner का यूज करना है, तो यहाँ पर होगा much of what he said was very sensible, तो यहाँ पर आंसर होगा दोस्तों ये। डिटर्मिनर के भी पहले क्वेश्चन आ चुके हैं, तो समय बचाने के लिए अपन सीधे आंसर पर चलते हैं, ज़्यादा ये मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पर। Choose the appropriate assertive statement of the following interrogative sentence. ये भी दोस्तों ट्रांसफॉर्मेशन का ही क्वेश्चन है। Why waste time in reading trash, तो ये सेंटेंस जो है ये assertive statement of the following interrogative sentence, ये इंटेरोगेटिव है, असर्टिव में बदलना है। अब कई दोस्तों को असर्टिव सेंटेंस नहीं पता है, तो असर्टिव सेंटेंस क्या होते हैं? असर्टिव सेंटेंस में दोनों ही आते हैं। असर्टिव सेंटेंस का मतलब एफिर्मेटिव सेंटेंस भी होता है और सेंटेंस नेगेटिव भी होता है। नेगेटिव और असर्टिव दोनों जो हैं, नेगेटिव और एफिर्मेटिव दोनों ही असर्टिव सेंटेंस होते हैं। असर्टिव सेंटेंस को डिक्लेरेटिव सेंटेंस भी कहते हैं, मतलब एक टाइप की कोई डिक्लेरेशन की जाती है, इसमें कोई घोषणा की जाती है। <clears throat> Why waste time in reading trash, ये हमारा क्वेश्चन था। आप इसको ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे, ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, एसर्टिव में बदलो, एसर्टिव में बदलो, इसका मतलब एफिर्मेटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। तो यहाँ पर इसका आंसर जो है क्या होना चाहिए वो देखते हैं अपन, इसको पढ़कर पता चलेगा। Why waste time in reading trash, it is foolish to waste time in reading trash, या it is fooling, it is foolish wasting time reading trash, या reading trash is wasting time, या wasting time in reading trash is foolish. ये तो आंसर नहीं है। Reading trash is wasting time ये आंसर हो सकता है। It is foolish to waste time ये भी नहीं हो सकता आंसर। और it is foolish wasting time, it, it is foolish wasting time reading trash. तो दोस्तों यहाँ पर आंसर दो बन रहे हैं और ये भी उसी टाइप का क्वेश्चन है जहाँ पर आरपीएससी ने इसको डिलीट किया था शायद, क्योंकि इसका आरपीएससी ने भी आंसर नहीं दिया है और मेरे ख्याल से ये दोनों ही इसके सही आंसर हैं, थर्ड और सेकंड। और जब आप आर, आरपीएससी की साइट पर जाते हैं तो आरपीएससी भी इसका आंसर नहीं बता रही।
Choose the appropriate indirect statement of the following. फिर यहाँ पर डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बताना है। He said let us wait for the award. तो यहाँ पर सेंटेंस में ऐसा कोई लेट आ जाता है तो लेट सेंटेंस में तीन चीज़ों के लिए आता है। लेट एक तो प्रपोजल को बताता है यानी कि सजेशन को बताता है, उसको हम हिंदी में कहते हैं प्रस्ताव। एक लेट जो होता है कल्पना यानी कि इमेजिनेशन को बताता है, और एक लेट जो है वो अनुमति यानी कि परमिशन को बताता है। जब लेट प्रस्ताव को बताता है तो सेड और सेड टू को सजेस्टेड में या प्रपोज्ड में हम बदलते हैं। तो यहाँ सब जगह प्रपोज्ड आ रहा है, और वैसे भी लेट यहाँ पर सजेशन के लिए let us wait for the award, हम अवार्ड तक वेट करते हैं, तो ये सजेशन है तो प्रपोज तो आना डेफिनेटली था। लेकिन उसके बाद के रूल क्या होते हैं, ये रिक्वेस्टेड तो हो नहीं सकता, यहाँ पर प्रपोज्ड ही होगा, आंसर तो इन तीनों में। उसके बाद क्या होता है, ऐसे सेंटेंस में कोमा इन्वर्टेड कोमा को दैट में चेंज करते हैं। लेट को हटाकर हम ये जो लेट होता है इसके बाद जो अस है उसको हटाकर हम वी या दे में चेंज करते हैं। अब वी में करते हैं या चेंज में करते हैं ये कैसे पता चलेगा? अगर यहाँ पर ये फर्स्ट ये जो ही है ये सब्जेक्ट है और इसका ऑब्जेक्ट है, ये दोनों थर्ड पर्सन होते हैं जब हम इसको दे में चेंज करते हैं। अगर ये ये थर्ड पर्सन है, ये कोई और पर्सन है, जब हम वी में चेंज करते हैं तो यहाँ पर कोई दूसरा पर्सन नहीं दिया गया है तो हर मान लेते हैं हम या हिम मान लेते हैं, तो इसलिए यहाँ पर वी वाला ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, ये भी आंसर नहीं है। और कोमा इन्वर्टेड कोमा के लिए टू नहीं आता इन सेंटेंस में, तो ये भी गलत है। तो आंसर बचा क्या, ये बचा। तो he said let us wait for the award, he propose that they should wait for the award. तो यहाँ पर आंसर हमारा ये है। ओके, उनतीसवें के बाद हम चलते हैं तीसरे क्वेश्चन, तीसवें क्वेश्चन पर। You should provide, you should provide for old age. Provide for होता है तो यहाँ पर आंसर प्रोवाइड के साथ फिक्स प्रीपोजिशन है फॉर, तो हमारा आंसर होगा यहाँ पर सेकंड होगा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। यहाँ पर है ईडियम, एक ईडियम है बाय हुक और बाय क्रुक। इसका हिंदी में बोलते हैं अपने जैसे तैसे करके, मतलब साम दाम दंड भेद, उसको अपन बोलते हैं बाय हुक और बाय क्रुक। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, बाय एनी मीन्स, किसी भी तरह से। तो यहाँ पर हमारा आंसर है ये। फिर transform the given compound sentence into complex, compound sentence को कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में बदलना। अब समय नहीं है, नहीं तो मैं आपको बता दूं कि कंपाउंड सेंटेंस क्या है, शॉर्ट में बता देता हूं। कंपाउंड सेंटेंस जब हम किसी कंजक्शन को पढ़ते हैं तो हम कंजक्शन में पढ़ते हैं कि कंजक्शन दो टाइप की होती हैं, एक तो कोऑर्डिनेट कंजक्शन होती है और एक सब ऑर्डिनेट कंजक्शन होती है। सब ऑर्डिनेट कंजक्शन होती है तो सेंटेंस कॉम्प्लेक्स बनता है, और अगर कोऑर्डिनेट कंजक्शन होती है तो सेंटेंस कंपाउंड बनता है। ठीक है, यहाँ कॉम्प्लेक्स बनता है, यहाँ कंपाउंड। अब कोऑर्डिनेट कंजक्शन कौन सी होते हैं, जैसे and, both, both and, not only, but also, but yet, still, however, so, therefore, either or, neither nor, otherwise, ये सब कोऑर्डिनेट कंजक्शन होती हैं। ये कोऑर्डिनेट कंजक्शन होती है ना, तो फिर वहाँ पर क्या बनता है, कंपाउंड सेंटेंस बनाता है। लेकिन ये कह रहा है कि अपने को कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में बदलना है। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस की बहुत सारी बातें पहले भी हुई हैं और फिर अपन यहाँ पर इसकी बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर आंसर होगा दैट, क्योंकि दैट आ रहा है तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होगा। यहाँ पर तो कोई कंजक्शन आ ही नहीं रहा, ये आंसर तो हो ही नहीं सकता, और यहाँ पर भी कोई कंजक्शन नहीं आ रहा था, ये भी नहीं हो सकता। हाँ, ये हो सकता था और ये हो सकता था, इन दोनों में ये ही क्यों है और वो क्यों नहीं है, क्योंकि इसने कैंसर भी क्योर्ड अपनी तरफ से इसको पैसिव में बदल बदल रहा है, जबकि यहाँ पर ये कैंसर is curable, ये आंसर होना चाहिए था। तो हमारा आंसर तीसरा है। थर्टी थ्री है fill in the blanks with the correct phrasal verb. Correct phrasal verb का दोस्तों यहाँ पर यूज़ करना है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की बात हो रही है। तो करेक्ट फ्रेजल फ्रेजल वर्ब क्या होगी, यहाँ पर कैरी आउट होगी। इन फ्रेजल वर्ब को तो आपको याद करना ही होगा। The soldier has no choice but to carry out his officer's order. कोई भी सोल्जर्स होता है उसके पास कोई चॉइस नहीं होती है अपने ऑफिसर के ऑर्डर को कैरी आउट करने की। कैरी आउट का अर्थ होता है आज्ञा का पालन करना। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा सेकंड। फिर ट्रांसफॉर्मेशन का क्वेश्चन है, transform the following assertive sentence into interrogative. पहले इंटेरोगेटिव से असर्टिव पूछ रहा था और अब असर्टिव से इंटेरोगेटिव पूछ रहा है। असर्टिव का मतलब नेगेटिव और इंटेरोगेटिव दो, नेगेटिव और एफर्मेटिव दोनों होता है। तो यहाँ पर 34 का इस टाइप के भी बहुत सारे क्वेश्चन हमने किए हैं। तो 34 का मैं सीधा आपको आंसर बता देता हूँ कि was it not a wonderful experience, ये इसका आंसर होगा। ये हमारा क्वेश्चन था, इसको हमें ट्रांसफॉर्मेशन करना था इंटरोगेटिव में। फिर है 35 question, fill in the blanks with correct verb. तो यहाँ पर 35 में होगा, यहाँ पर when I I went to bed, तो यहाँ पर होगा दोस्तों हैड हैड। यहाँ पर आंसर क्या होगा, when I had had my dinner I went to bed. तो ये यहाँ पर सेकंड फॉर्म है, तो हैड प्लस, जैसे आपने एग्जांपल पढ़ा होगा the patient had died before the doctor came, तो हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म और वर्ब की सेकंड फॉर्म। तो यहाँ पर ये भी रूल होता है कि हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, हैड प्लस थर्ड फॉर्म और उसके अगले पार्ट में सेकंड फॉर्म। जो काम पहले होता है उसके लिए हैड प्लस थर्ड फॉर्म, जो काम बाद में होता है उसके लिए सेकंड फॉर्म। तो ये पहले इसने डिनर को लिया तो हैड प्लस थर्ड फॉर्म आ गई और बाद में सेकंड फॉर्म, इसीलिए हमारा आंसर होगा यहाँ पर थर्ड। ये थर्टी फाइव क्वेश्चन हो गए। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है do as directed. Finding himself in difficulty he went to, यहाँ पर क्या है, फॉर हेल्प, टीचर, टीचर है यहाँ पर, to his teacher for help. इसको सेंटेंस को फिर कंपाउंड सेंटेंस में बदलना है, ये भी दोस्तों ट्रांसफॉर्मेशन का क्वेश्चन है। तो मैं फिर बता रहा हूँ कि ट्रांसफॉर्मेशन के क्वेश्चन हमने बहुत किए हैं, तो आप इसको समझ लेना कि आंसर इसका होगा four. He found himself in difficult and he went to his teacher for help. अब ये किस में बदलने को बोल रहा था, कंपाउंड में, और मैंने कहा आपको कंपाउंड में, कंपाउंड वाले सेंटेंस में कोऑर्डिनेट कंजक्शन होती है, तो and, both and, not only but also, as well as, ये सब कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन है। यहाँ कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन आ रही है, इसलिए ये सेंटेंस जो है वो कंपाउंड ही होगा। 37 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। Although he is blind he is very fast at calculation. तो यहाँ पर एट कैलकुलेशन होगा, फास्ट एट कैलकुलेशन, तो यहाँ पर एट है, ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। और उसके बाद 38 है, she broke down in the middle of her speech. और ब्रोक डाउन, यहाँ पर ब्रोक डाउन का अर्थ क्या है? ब्रोक डाउन का अर्थ होता है स्टार्टेड क्राइंग, मतलब दिल टूट जाना और बहुत बुरी तरीके से रोना, इसका अर्थ होता है ये ब्रोक डाउन। ब्रोक डाउन का और भी अर्थ होता है जैसे बीच में रुक जाना, खराब हो जाना, स्वास्थ्य खराब होना या किसी दुख से टूट जाना, ये इसके आंसर होते हैं, ये इसके मीनिंग होते हैं। 39 है fill in the blanks with the correct form of the tense. यहाँ पर 39 का आंसर दोस्तों क्या होगा, विल बी ड्राइविंग। यहाँ पर आंसर है हमारा विल बी ड्राइविंग। टेंस के भी हमने क्वेश्चन करे हैं। I will be driving into town later on, do you want a lift. तो यहाँ पर होगा सेकेंड आंसर। और उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं चालीसवें क्वेश्चन की, fill in the blanks with the appropriate determiner. चालीसवें क्वेश्चन का होगा the little information he had was not quite reliable. तो दोस्तों यहाँ पर होगा लिटिल। इंफॉर्मेशन अनकाउंटेबल नाउन है, अनकाउंटेबल के लिए हम द लिटिल का यूज़ करते हैं। उसके बाद चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है हमारा इकतालीसवां। तो इकतालीसवें क्वेश्चन पर चलते हैं। ये सारे क्वेश्चन तो हमारे हो चुके हैं, ये इतने हो गए। इकतालीसवां question, fill in the blanks with the correct phrasal verb. Correct phrasal verb बतानी है तो दोस्तों ये होगा while in Delhi I always put up in a hotel. तो पुट अप होता है ठहरना, रुकना, तो यहाँ पर आंसर होगा ये वाला। चलिए आगे अगले क्वेश्चन देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है fill in the blanks with the correct preposition. फिर आपको करेक्ट प्रीपोजिशन का यूज़ करना है और क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे तो क्वेश्चन है कि his conduct is bad and his honesty is not. Conduct होता है व्यवहार, बिहेवियर का सिनोनिम होता है conduct. His conduct is bad and his honesty is not, यहाँ पर होगा अबव सस्पिशियन, अबव तो यहाँ पर होगा अबव सस्पिशियन, एक सेकंड चेक करना पड़ेगा। His conduct is bad, उसका व्यवहार बुरा है, and his honesty is not, लेकिन उसकी ईमानदारी जो है not beyond suspicion. हाँ आंसर होगा बियॉन्ड, और बियॉन्ड का अर्थ क्या होता है? इम्पॉसिबल या से परे, इसका अर्थ होता है से परे, या इसका अर्थ होता है के बाद। तो his conduct is bad, उसका व्यवहार बुरा है, and his honesty is not beyond suspicion, तो उसकी जो ऑनेस्टी है ना वो संदेह से परे नहीं है। तो यहाँ पर आंसर होगा सेकंड। अबव तो होता है ऊपर, अंडर होता है नीचे, इन होता है अंदर, in the book, in the book, in the table या इन the अलमीरा, इस तरह से इनका प्रयोग होता है। तो बियॉन्ड यहाँ पर आंसर होगा। फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री है कि honorary secretary is one who is not paid for his service, तो यहाँ पर आंसर होगा एन। यहाँ पर वोवल की साउंड आ रही है तो आंसर होगा एन, तो हमारा आंसर है यहाँ पर सेकंड। उसके बाद ये अगला 44 क्वेश्चन है, change the verb in the following sentence from passive to active. यहाँ पर फिर ट्रांसफॉर्मेशन का ही क्वेश्चन है, एक्टिव पैसिव वाला। ये तो बहुत सारे हमने क्वेश्चन किए हैं, आप इसको देख लेना। यहाँ पर आंसर होगा थर्ड। फिर ये पैसेज है, इस पैसेज को पढ़कर मैं नहीं बता रहा, आप खुद पढ़ लेना, मैं आपको इसके आंसर बता देता हूँ। 45 से लेकर यहाँ पर पैसेज के क्वेश्चन हैं 51 टू 50 तक है ना। फिर 41 का 50, 45 का आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर 4, क्रिएट मिसअंडरस्टैंडिंग। और 46 का हमारा आंसर होगा एम्बिग्यूटी, ये आंसर। 47 का हमारा आंसर होगा दोस्तों सेकंड। 48 का हमारा क्वेश्चन है स्लिप ऑफ the tongue, इसका अर्थ होता है जीभ का फिसलना, यानी कि गलती करना, बोलने के दौरान गलती करना, स्लिप ऑफ the tongue, तो ये होगा रॉन्गली बाय चांस यहाँ पर। और उसके बाद है which word is passage in use antonym of the modest. Modest होता है विनम्र, तो विनम्र का ऑपोजिट क्या होगा? विनम्र का होगा पॉम्पस, पॉम्पस होता है आडंबर या दिखावापूर्ण, तो आंसर होगा second. Identify the figure of speech use in the following line, India lost by 7 wickets. यहाँ पर फिगर ऑफ स्पीच कौन सा है, फिगर ऑफ स्पीच बताना है अपने को यहाँ पर। तो India lost by the 7 wickets, यहाँ पर फिगर ऑफ स्पीच होता है दोस्तों सिनेक्डिकी, यहाँ पर आंसर है सिनेक्डिकी।
और उसके बाद है both the instructional and nutrient effects of the advance organizer model is given below, find out which are the instruction effects of each model. तो यहाँ पर हमारा दोस्तों आंसर होगा एक तो ये कंसेप्शनल स्ट्रक्चर और एक होगा C meaningful assimilation of information and ideas. तो हमारा आंसर है यहाँ पर 4। उसके बाद चलते हैं आगे। आगे क्वेश्चन है which of the following statement give the quintessential spirit of the poem Night of Scorpion. तो यहाँ पर मैं सीधे आंसर बता रहा हूँ, आपको पोइम पढ़ी होगी, वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो चुका है, तो यहाँ पर सीधे आंसर आपको बताने की कोशिश करूँगा मैं। पोइम को आप पढ़िए और नहीं पढ़ी है तो इस पोइम के ऊपर कुछ वीडियो अपन लोग बना लेंगे, वहाँ पर आप देखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों 52 का आंसर होगा थर्ड, और यहाँ पर 53 का होगा कि what game, uh, do the characters play in the act second of the birthday party. तो यहाँ पर कौन सा गेम खेलते हैं ये? ये खेलते हैं ब्लाइंड मैन्स डफ बफ। तो यहाँ पर आंसर है second. The figure of speech employed in the expression went to the session of sweet silent, uh, thought is. तो फिफ्टी फोर, 54 का हमारा क्वेश्चन है और इसका आंसर होगा एलिट्रेशन। और फिफ्टी फाइव, 55 की बात करें तो यहाँ पर आंसर होगा रिवर्सिबिलिटी। और फिफ्टी सिक्स, 56 की बात करें तो ये कह रहा है I will be more, I will be more jealous of thee than a barby cock pigeon over his hen. तो यहाँ पर हु सेड टू हुम, ये किसने किससे कहा है? क्वेश्चन नंबर 56 दोस्तों ये रोजालिंड ने ओरलैंडो से कहा था। तो यहाँ पर आंसर होगा हमारा सेकंड। अगर आपने नहीं पढ़ा है drama as you like it तो इसको पढ़ें। मैकबेथ और एज you like it दोनों विलियम शेक्सपियर के हैं, तो उसमें आपको ये नॉवल पढ़ने से पता चलेगा कि इसमें ये क्या है। ओके, 57, 57 क्वेश्चन को देखिए। 57 क्वेश्चन है which of the following description best portraits Michael Henchard in the Mayor of Casterbridge in Thomas Hardy. Thomas Hardy का जो मेयर ऑफ कास्टरब्रिज है वो भी हमारे सिलेबस में है, एक फिक्शन है। और इसके ऊपर यहाँ पर हमारा आंसर 57 का बनेगा सेकंड। सेकंड क्या है? He is deeply flawed but the reader feels sorry for him. तो यहाँ पर आंसर होगा second. Which of the following image is not depict on the urn by Keats in Ode on a Grecian Urn. तो यहाँ पर 58 का आंसर क्या होगा दोस्तों? 58 का आंसर होगा which of the following image is not depicted, depicted. कौन सी इमेज जो है, आ, urn grace, uh, ode on Grecian urn वाले पोइम में नहीं बताई गई कि young couple fighting with each other, ये था, या cow being led to an altar, या man women lying under a tree, या group of men chasing a group of women. ये जो बहुत सारे लोगों का ग्रुप है वो किसी वीमेन का पीछा कर रहा है, ये तो था उसके अंदर। Young couple fighting with each other, ये वाली बात शायद उसमें नहीं थी, तो हमारा आंसर ये होगा। और 59, 59 है, which of the following statement is true regarding the Jane's dislike of Henchard in the Hardy's the Mayor of Casterbridge. ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा और उसके पढ़ने के बाद आपको इसका आंसर जो है अपनी समझ में आएगा। फिलहाल मैं आपको आंसर बता देता हूँ, तो यहाँ पर होगा second, she was discouraged and stopped from meeting nuisance. ठीक है, न्यूसेंस जो उसका असली पिता था, क्योंकि ये जेन सेकंड वाली लड़की थी जो उस कैरेक्टर की थी, हेंचार्ड की जो थी वो लड़की मर चुकी थी, ये न्यूसेंस की लड़की थी। अगर आपने ये नहीं पढ़ा है फिक्शन तो आपको ये समझ में नहीं आएगा, एक बार पढ़ें उसको। उसके बाद 60 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। In the Harold Pinter's the birthday party the broken drum which symbolize decline on mental instability represent, किसकी मेंटल इंस्टेबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है ये? क्वेश्चन नंबर 60, ये है स्टेनले, तो यहाँ पर आंसर होगा ये। The nature of education, the nature of education psychology is nothing but, यहाँ पर ये मनोविज्ञान के क्वेश्चन शुरू हो गए हैं, तो इनके आंसर भी मैं बता देता हूँ कि मैं पूरा पेपर ही आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आंसर होगा दोस्तों तीसरा, तीसरा आंसर होगा किसका? The nature of education psychology is nothing but, एक बार चेक करें इसको, तो यहाँ पर होगा साइंटिफिक, कि एजुकेशन साइकोलॉजी जो होता है उसकी प्रकृति कैसी है, यानी कि शैक्षिक मनोविज्ञान की प्रकृति कैसी है, वैज्ञानिक है, बट इसको विज्ञान के अन्य शाखाओं के समान नहीं माना जाता। 62 क्वेश्चन है, a general approach that view learning as an active mental process of acquiring, remembering and using knowledge is known as, इसको क्या बोला जाता है? कॉग्निटिव वे ऑफ लर्निंग, यानी कि संज्ञानात्मक दृष्टिकोण अध्ययन का, इसको बोलते हैं। 62 ये साइकोलॉजी के क्वेश्चन है दोस्तों। 63 की बात करते हैं, क्योंकि फ़र्स्ट ग्रेड में साइकोलॉजी को जो है वो फर्स्ट पेपर में ही पूछा जाता है, सेकंड पेपर में इंग्लिश के साथ ही पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, the theme of the go and catch a falling star, John Donne की ये पोएम थी, इसकी थीम क्या है? 63 वाले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो ये पोएम अगर आपने पढ़ी है तो आपको इसकी थीम पता चल गई होगी, इसका है फाइंडिंग ए ट्रू वीमेन, ये इसकी थीम है।
और है a formal letter starts with, a formal letter जो है वो किससे स्टार्ट होता है? सेंडर्स के एड्रेस से, जो भेजने वाला है उसके एड्रेस से स्टार्ट होता है। Which of the following is an example of literary ballad? Ballad का, लिटरेरी बैलेड का उदाहरण क्या है? ला बेले डैम सैम्स मर्सी, ये जो है आंसर है इसका बैलेड का। और below some name of scholars are given who worked in the field of education psychology, out of them who simply defines education psychology as science of education. कौन से ऐसे वैज्ञानिक हैं जिन्होंने मनोविज्ञान को शिक्षा का विज्ञान कहा है? मनोविज्ञान को शिक्षा का विज्ञान किसने कहा है? क्वेश्चन नंबर हमारा 66 है। तो दोस्तों ये पील ने कहा है, पील नाम के मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने कहा था 1956 में। According to, according to Bacon the study of which subject makes man grave? जो कौन से सब्जेक्ट की जो स्टडी है आदमी को जो है ग्रेव करती है। तो यहाँ पर आंसर है 67। 67 का आंसर हिस्ट्री, फिलोसफी, मैथमेटिक्स या फिजिक्स, तो आंसर है हिस्ट्री। ग्रेव होती है कब्र, तो कब्रों की बात तो भाई हिस्ट्री में, इतिहास में ही होगी। और उसके बाद होता है 68, each like a corpse within, within his grave, कि प्रत्येक जो है ना मृत शरीर है जैसे अपनी कब्र में। Choose the appropriate option from the those given below which refers to the word each. Each क्या है यहाँ पर, ठीक है। The above quote from the poem ode to the west wind by P B Shelley. इस क्वेश्चन का 68 का दोस्तों आंसर होगा सीड्स। क्या होगा? सीड्स। कि यहाँ पर बीजों को दफनाने की बात हो रही थी कब्र में, तो यहाँ पर आंसर है seeds. A teacher is applying the principle of classical conditioning in a classroom as given below. Classic conditioning जो सिद्धांत था इवान पेत्रोविच पावलोव के द्वारा दिया गया था। 1904 में इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला था। इन्होंने कुत्ते पर प्रयोग किया था, कुत्ते का नाम था बैक। शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत दिया था, उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है 69 और इसका आंसर है दोस्तों third, making praise really reinforcing, कि जो बच्चे की तारीफ की जाती है ना तो वो उसके लिए पुनर्बलन का काम करता है। रीइंफोर्स मतलब पुनर्बलन। और उसके बाद 70 क्वेश्चन है, in the Wasteland the title of the second section a game of chess. Wasteland का जो सेकंड सेक्शन है उसमें गेम ऑफ चेस जो टाइटल है has been borrowed from which of the following writers, किस राइटर से इसको लिया गया है। 70 नंबर क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर आंसर है थॉमस मिडिशन, तो मिडिल्टन, तो यहाँ पर इस राइटर से इसको लिया गया है। उसके बाद है the vendor of sweets, the white beard person, a sculptor who influence Jagan and brought about his transformation is. उस व्यक्ति का नाम क्या था जो एक सफ़ेद दाढ़ी वाला व्यक्ति था, तो उसका नाम दोस्तों अगर आपने नॉवल पढ़ा है तो आपको पता होगा चिन्ना दोरई उसका नाम था, जो जगन के मन और मस्तिष्क में बदलाव लाता है, ठीक है। और उसके बाद अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है which of the following is the correct phonetic transformation of educationalist. Educationalist का करेक्ट ट्रांसफॉर्मेशन क्या है 72 में? तो दोस्तों ये आंसर है हमारा फर्स्ट। आप ट्रांसफॉर्मेशन करके देखेंगे पता चलेगा। In the play As You Like It which of the following characters introduce Duke Senior to his daughter Rosalind. कौन सा कैरेक्टर ड्यूक सीनियर को उसकी बेटी रोजालैंड से इंट्रोड्यूस कराता है? तो यहाँ पर है हिम, ये आंसर है। उसके बाद चलते हैं 74 नंबर क्वेश्चन पर। Seventy number four, seventy four number type का क्वेश्चन है, a type of, a type of fiction which lacks the exotic setting of romances but develops a, a brooding atmosphere of gloom and terror is called. उस, उस कैरेक्टर को क्या कहा जाता है ये आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 74 के अंदर। वो जो इस तरह की थीम बनाई जाती है ना भयानक तरीके से, तो उसको दोस्तों गोथिक कहा जाता है। ये एकदम एक्सोटिक कड़वी या फिर डरानी, डरावनी या भयानक सी थीम जो बनती है वो गोथिक के अंदर होती है। Why is Macduff's birth so important to the plot of the drama Macbeth? उसका मैकबेथ का ब-, मैकडफ का बर्थ इंपॉर्टेंट क्यों है मैकबेथ के अनुसार? तो ये है क्वेश्चन नंबर हमारा 75। तो आंसर है दोस्तों 4। अगर आपने मैकबेथ पढ़ा है तो आपको इसका आंसर पता चल जाएगा। अब पूरी स्टोरी मैं आपको डिस्कस नहीं कर सकता इसमें, तो आपको इसके लिए अलग से वीडियो देखना पड़ेगा, इसकी पूरी स्टोरी समझनी पड़ेगी, तब आपको इसका आंसर मिलेगा। फिर हम चलते हैं 76 क्वेश्चन पर, what did the first apparition tell Macbeth. तो यहाँ पर फोर्टी, 76 का क्वेश्चन है बी वेयर ऑफ मैकडफ। सबसे पहले उसकी चेतावनी क्या थी? Beware of Macduff the Thane of Fife. Thane of Fife जो था वो मैकडफ था, उससे उसको बी वेयर रहना है, सावधान रहना है। ए 77 क्वेश्चन है, formal and sustained lament in verse of the death of the particular person usually ending in a consolation is, इस, इस चीज़ को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों ये 77 क्वेश्चन है, इसको एलिजी कहा जाता है, हिंदी में बोलते हैं शोक गीत। लेमेंट क्या होता है? विलाप, किसी की मृत्यु पर विलाप किया जाता है जो, उसको अपन क्या बोलते हैं? उसको हम एलिजी बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 78 का, compensation and rationalization are example of. Compensation और रैशनलाइजेशन एग्जाम्पल हैं, किसके एग्जाम्पल हैं? 78 ये होते हैं डिफेंस मैकेनिज्म के, रक्षात्मक युक्तियों के एग्जाम्पल हैं। ये साइकोलॉजी का क्वेश्चन है। Who is described as throbbing between two lives in the Wasteland. Wasteland से संबंधित ये क्वेश्चन है 79 का, तो यहाँ पर होगा टायरिसिस। ये भी आपको स्टोरी पढ़नी पड़ेगी तब आपको आंसर का पता चलेगा। Choose the appropriate speaker in the Browning's poem my, my last duchess. तो इसका जो स्पीकर है वो कौन है, कहना, कहने वाला कौन है, वक्ता कौन है? तो ये है ड्यूक ऑफ फेरारा। यहाँ पर आंसर है हमारा सेकंड।
Which word has this sound in it, ये इस वाली साउंड वाला वर्ड कौन सा है? फोनेटिक सिंबल से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। तो दोस्तों ये वर्ड है शीर। और according to the Bacon to spend too much time in studies is, यहाँ पर बेकन की ऑफ स्टडीज से ये क्वेश्चन लिया गया है, तो इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलते हैं स्लॉथ, आलस्य। 83, from the following find out which one is not a kind of chart. कौन सा एक शब्द चार्ट का प्रकार नहीं है? क्वेश्चन नंबर है हमारा 83, तो यहाँ पर हो गया postern. Which of the following is not basic assumption of computer assisted instruction. तो आईसीटी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, आईसीटी का पार्ट भी हमारा इसमें आता है, तो उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, साइकोलॉजी में इसको जोड़ा गया है। 84 के इस क्वेश्चन का आंसर होगा दोस्तों हमारा फर्स्ट। और here is the smell of blood, still all the perfume of Arabia will not sweeten these little hands, identify the figure of speech in the above line. ये भी मैकबेथ की लाइनें हैं और ये कह रहा है कि ये जो आ, लाइनें बोल रही हैं कि ये जो ब्लड है ना, इसको अरेबिया का पूरा परफ्यूम भी साफ नहीं कर सकता इन हाथों को, इन खून भरे हाथों से, खून से सने हाथों को। तो यहाँ पर कौन सा फिगर ऑफ स्पीच यूज़ हुआ है? ये लाइन तो मैकबेथ से ली गई है, तो आपको बताना है कौन सा। तो यहाँ पर है दोस्तों हाइपरबली, हाइपरबली का यहाँ पर प्रयोग हुआ है। हाइपरबली मतलब किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ा कर कहना। उसके बाद आता है हमारा 86 question, in the essay in praise of chimney sweeper. ये जो एसे था इसमें what does the morning sweep sweep by the chimney sweepers sound like to the writer. Writer के अनुसार ये स्वीप स्वीप क्या था, यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 86 का आंसर। तो यहाँ पर आंसर है साउंड ऑफ द स्पेरोज। यहाँ पर आंसर हमारा क्या होगा, साउंड ऑफ द स्पेरोज है, या sound of nightingale, sound of breeze या साउंड ऑफ ऑफ कुकूज। तो आंसर है sound of sparrows. An allegory is a story in which, allegory क्या होती है तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा इसके लिए भी, और इसका आंसर होगा दोस्तों 87, an allegory is a story in which, तो यहाँ पर आंसर होगा character setting and actions stand beyond their literal meaning, उनका जो लिटरल मीनिंग है उसके परे होता है इसका अर्थ। In working and organisation structure of the sub systems of if a computer and subsystem is responsible for all types of data manipulation and computation with accuracy speed is called. इस पूरे सिस्टम को क्या कहा जा सकता है, ये भी आईसीटी से क्वेश्चन है 88, इसको बोलते हैं दोस्तों 88 वाला जो क्वेश्चन है इसको बोलते हैं अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट। हमारा आंसर है ये।
ए एल यू बोलते हैं जिसको, कंप्यूटर से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। Choose the option with the correct stress mark. यहाँ पर 89 का है फेलेसियस, तीसरा आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 90। Emotional intelligence in the number of ways comprises many, यहाँ पर पर्सनैलिटी, यहाँ पर ई क्यू की बात हो रही है, इमोशनल क्यूशेंट की। तो ये भी साइंस से सॉरी साइकोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन है। इसका हमारा आंसर क्या होगा? इसका होगा एम्पैथी। और identify the figure of speech used in the following line, faith unfaithful kept him falsely true. तो टेनिसन एडलिस में कहा है, एडलिस ऑफ the king में कहा है टेनिसन के द्वारा। तो 91 के इस आंसर, इसका आंसर है ऑक्सीमोरॉन। ये है ऑक्सीमोरॉन दोस्तों, यहाँ पर ऑक्सीमोरॉन का यूज हुआ है। Which of the following characters in the Cry the Peacock disdain to discuss astrology and palmistry of puerile of subjects. तो यहाँ पर ये बात किसके लिए कही गई है? 92 माया, जो कि इसकी मेन कैरेक्टर है। What does Sylus says, uh, says of Phoebe's eyes? Say of Phoebe's eyes. तो उसकी आंखों के बारे में सिलियस ने फेबेज की आईज के बारे में क्या कहा था? 93 की बात करें तो यहाँ पर होगा they are so scornful. Option number यहाँ पर है हमारा second. Of the following choose the word which the correct stress mark. Correct stress mark का आंसर होगा यहाँ पर बायोलॉजिकल। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो है समय वीडियो का हो रहा है ज़्यादा, तो सीधा चलते हैं आंसर पर। अब हमारा 95, 95 का आंसर है दोस्तों यहाँ पर स्लाइड। और आपको कोई डाउट हो तो आप मेरे से पूछ लेना, सीधा अब मैं चल रहा हूँ आंसर पर। 96 का हमारा होगा थर्ड, 97 का भी हमारा होगा थर्ड। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। आप इनको पढ़ के देख लीजिएगा एक बार, फिर अपन आगे की बात करेंगे। 98, 98 का भी होगा थर्ड और 99 का होगा हमारा answer 4। Shelley stone, tone in the ode to the west wind is, उसकी टोन कैसी है? प्रोफेटिक है। और 100 नंबर क्वेश्चन पे हमारा आंसर है दोस्तों सेकंड, 101 में हमारा आंसर है फिर सेकंड, और 102 में हमारा आंसर है फिर फर्स्ट, 103 में हमारा आंसर है 4, 104 में हमारा आंसर है क्वेश्चन क्या है, which of the following four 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 ये रहा इधर। क्वेश्चन है what is the theme of the novel the vendor of sweets. Theme क्या है, man's quest for identity and self renewal, या अपीयरेंस वर्सेस रियलिटी, या capitalism effect on the individual, या emptiness of attaining false dreams. तो यहाँ पर मेरे ख्याल से man's quest for identity and self renewal, emptiness of attaining false dreams और appearance versus reality, capitalism effect on the individual. मेरे ख्याल से दोस्तों यहाँ पर आंसर होगा ये। आरपीएससी में इस प्रश्न का उत्तर नहीं दिया है, शायद डिलीट हुआ था ये क्वेश्चन। 105, 105 का आंसर होगा तीसरा, 105 का तीसरा। 106 का आंसर होगा आयरनी, और 107 का आंसर क्या होगा, 107 का होगा चौथा। 108 का आंसर क्या होगा, 108 का होगा तीसरा। और चलते हैं नेक्स्ट 109, 109 का आंसर क्या होगा दोस्तों, 109 का होगा 4। 110 का आंसर क्या होगा, 110 का आंसर होगा हमारा सेकंड होगा कि what was Orlando's, Orlando's inheritance in as you like it, a thousand crowns. तो यहाँ पर 110 का हमारा आंसर है सेकंड। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 111, 111 का हमारा आंसर है तीसरा। Petrarchan sonnet usually contain 4 stanza, Petrarchan sonnet में 4 स्टांजा होते हैं। 112 का आंसर हमारा होगा second, his loss of eyesight, on his blinded Milton concerned about the loss of eyesight. 113 का क्वेश्चन होगा दोस्तों हमारा पहला, और 114 का हमारा आंसर होगा पहला, और इसके बाद 115 का भी हमारा आंसर है पहला। उसके बाद चलते हैं 116 पर। 116 का हमारा आंसर जो है वो भी है हमारा पहला। 117 का हमारा आंसर है वो भी है पहला, और 118 का हमारा आंसर है वो है दूसरा। 119 में हमारा आंसर है दूसरा। 120 में हमारा आंसर है चौथा। और फिर चलते हैं 121 पर। 121 में हमारा आंसर है तीसरा, और उसके बाद 122 में हमारा आंसर है तीसरा। 122 में हमारा आंसर है तीसरा। 123 में हमारा आंसर है तीसरा।
तीसरा। पढ़ के देख लीजिएगा एक बार, क्योंकि दोस्तों समय हो गया है, ज़्यादा वीडियो का लंबा वीडियो हो चुका है, इसलिए मैं एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ। आप इनको देखकर मुझे बताएंगे अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो। 124 का होगा हमारा थर्ड आंसर और 125 का होगा हमारा सेकंड, 126 का होगा हमारा सेकंड आंसर और 127। चलिए 127, 127 का हमारा है दूसरा उत्तर। 128, एट, 128 का भी है हमारा दूसरा आंसर और 130 का भी हमारा है दूसरा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 130 से। 130 का जो है हमारा आंसर वो यहाँ पर कौन सा होगा? Pets might not mean anything. 130 का है हमारा सेकंड, 130 का है सेकंड। 131 का है हमारा पहला आंसर, 132 का भी है हमारा पहला आंसर, 133 का जो है हमारा वो चौथा आंसर। चलिए आगे 134 से, 134 का आंसर है दोस्तों हमारा थर्ड आउटपुट। 135 का हमारा आंसर है थर्ड ओड। एक सौ थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का हमारा आंसर है फोर्थ और 37 का हमारा आंसर होगा इसमें सेकंड और 38 में हमारा आंसर होगा फर्स्ट और 39 में हमारा आंसर होगा फर्स्ट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 40 पे। 40 में हमारा क्वेश्चन नंबर है फर्स्ट, 41 में हमारा क्वेश्चन नंबर कौन सा आंसर नंबर है थर्ड और 42 में हमारा आंसर है सेकंड। काम इजी क्वेश्चन है ये सारे। और क्वेश्चन नंबर 43, क्वेश्चन नंबर 43 में हमारा आंसर है तीसरा। क्वेश्चन नंबर 44 में हमारा आंसर है तीसरा और क्वेश्चन नंबर 45 में हमारा आंसर है दूसरा। क्वेश्चन नंबर 46 में हमारा आंसर है चौथा। चलते हैं लास्ट में अब 47 से फोर्टी फिफ्टी तक। 47 में हमारा आंसर है तीसरा और 48 में भी हमारा आंसर है तीसरा, 49 में हमारा आंसर है दूसरा और 50 में हमारा आंसर है तीसरा। तो दोस्तों ये पेपर जो था ये 2022 का था। ये पेपर 2022 का पेपर था जो कि 16/11/2022 को हुआ था, 16/11/2022 को। स्कूल लेक्चरर संस्कृत डिपार्टमेंट से ये पेपर लिया गया था फ़र्स्ट ग्रेड वाले स्टूडेंट्स के लिए। तो इसमें सभी 150 प्रश्नों के उत्तर मैंने आपको बताए हैं। अब तक आरपीएससी के द्वारा चाहे वो स्कूल एजुकेशन से हो या संस्कृत डिपार्टमेंट से, जितने भी फ़र्स्ट ग्रेड के इंग्लिश के पेपर हुए हैं वो सब मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करके बताऊंगा। अब एक्सप्लेन करने से वीडियो थोड़ा सा लंबा बनता है तो अपन शॉर्ट में एक्सप्लेन करेंगे और ज़्यादा फिर भी ज़्यादा वीडियो बनता दिखा तो अपन सीधे आंसर की बात करेंगे। तो अगर आपको किसी क्वेश्चन पे कोई डाउट होता है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़कर उस प्लेटफॉर्म से आकर प्रत्येक क्वेश्चन के बारे में जानें। और इसका पीडीएफ भी अगर आपको चाहिए तो आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है, वहाँ पर मैं आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार।